दोस्तों आज किस वीडियो के इंदर हम आप सबे के साथ में अपनी क्लास सेवन्थ हिष्टरी सब्जेक्ट के चैप्टर नमबर सिक्स के पार्ट थर्ड को डिसक्स करने वाले हैं और अगर आपने अभी तक हमारे पार्ट फर्स्ट एंड सेकेंड की वीडियो को नहीं देख हैं आपके हमपी मसूली पतनम और आपका सूरत अब यहां पर कहते हैं अब यहां पर कहते हैं अब जब कि क्रिशना तूंगा बदरा बेसिन अब जब कि क्रिशना तूंगा बदरा की बेसिन यानि कि उसके आसपास का एरिया है वहां पर आपका यह हमपी हमें देखने को मि आपके जो कृष्णा और तूंगा बदरा नदी है वो कहां पहें बाकि मैंने इसको आपको पहले भी स्टडी करा रहा है जियोग्रोफी के अंदर आपके जिक्सक्लाथ में अब कहता है विच फॉर्मिश ओवदी विजयनगर इम्पायर और ये क्या बनाते है आपके जो विजयनगर इम्पायर इसका एक केंदर बना देता है आपका आया था, I mean यहां पर इस्टेबलिश, I mean यह इंपायर आपका फैल चुका था, ठीक है, अब आपको कहते है कि भई, यहां पर जो हमें देखने को मिले, यहां पर रोइन्स जो की बचे में टूटे फुटे टुकडे, उनको देखे हमें, पता लगा कि भई, आपकी बह लोवोज तो दी, वैज देम टूगैदर बाइ दी, इंटर लोकिंग, अब यहां पर कहते है कि भई, सबसे खास बात जो यहां की थी, वो क्या थी, कि भई, यहां पर जो आपकी इंटे होती है, उनके बीच में सिमेंट वगएरा नहीं लगाई गई थी, जो कि आपके बाक तो अब आपको कहते है, view of a watch tower through a broken wall of the enclosure of the hampi, ठीक है, अब जो आपको देखो, यह सीन दिखा रहा है कि भई, कैसे आपकी इंटे यहां पर लगाई जाती थी, बिगएर सिमेंट वगएरा के, ठीक है, तो अब हम study करते हैं, आपकी fortified city को लिएके, तो कहते है, this is how a Portuguese traveler, दिम mango pays, और जिसने आपकी हमपी को यहां पर देखा था, 16th century के अंदर, और जो भी उसने बाते लिखे हैं, हम उसी के base पर यहां पर आपको बताएंगे, तो वो लिखता है, at the entrance of the gate where those pass who come from Goa, this king made within it a very strong city fortified with the walls and the towers, तो देखो, वो बताता है कि भई, यह जो आपका सहर बना इसके चारों तरफ में आपकी बहुत अच्छी और मजबूत दिवार बनाए गई थी और साथ में काफी other towers भी हमें देखने को मिली थे, these walls are not like those of the other cities, but are made of very strong masonry such as would be found in a few other parts, अब यहां पर कहते है कि भई, यह आपकी वैसे मलब की इंटों की तरीके से नहीं लगाई थी, जैसे कि भी सभी लोग अलगाती है, इनने काफी अलग तरीके से इंटों को लगाया था, और जैसे कि इनोंने बनाया था, वैसा बहुत कम देखने को मिलता है, और इन लोगोंने काफी मजबूत इस चीज को भी यहां पर बनाया था, अब कहता है, and inside very beautiful rows of the buildings made after their manners with a flat roofs, अब अब कहते है, why do you think the city was fortified, तो सबसे पहले आपसे यही कोशन पूछते है कि भी जो आपका सहर था, उसको fortified क्यों किया था, तो यार आब आप इस काबिल हो सकते हो कि आप इसका आंसर यहां पर सोच पाओ, और मिरेको भी comment करके बताओ, तो यह आपका homework के फट अफट से बता अब यहाँ पे कहते है कि भी काफी कमाल-कमाल बिल्डिंग्स यहाँ पे हमें देखने को मिली, जो आपकी राजा वगएरे की बिल्डिंग्स होती थी, वो भी कोफी कॉंपलेक्स और आपकी बहुत मज़िदार देखने में आपे लगती थी, और जो पिलर के आपकी होल कोर बैल्स इन इट्स हेड डे इन ती 15-16 सेंचुरी हमपी बस्टल विद आ अब यहां पर बताता है कि भई काफी ज़्यादा आपकी जो आपकी जीटी थी ना हमपी यहां पर हमें देखने को मिला भई आपकी जो कोमर्शियल चीज़े यानकी वैपार से लिटेट चीज़े रहती हैं उनके बारे में भी आपका जो कल्चर था वो भी आपका काफी इंदरा के वैपार करना स्टार्ट किया और भी हमपी को आपके बहुत बड़ा वहां पर आपका सहर बना दिया जहां पर वैपार काफी ज़्यादा आपका यहां पर होता था ठीक है बाकी चलो यार अब कुछ बात ही आगे भी स्टेडी कर लेती अब कहता है दूरिंग दे रूल दी विजयनगरा रूलर तुक कीन इंटरेस्ट इन बिल्दिंग तैंक्स एंदी कैनल दी एंटरा राज सागर तैंक वोस बूल्ट इन विद आ 1.37 किलोमेटर लोंग अर्थन डम्स अक्रोस दी माल देवी रिवर कृष्णा देव राय बूल्ट आ हूज स्टोन इंब कि भई जो यहां के आपके राजा लोग थे विजयनगर के उन्होंने क्या किया वही जो आपकी बिल्दिंग्स होती हैं आपके टैंक्स होती हैं आपके कैनल सोती हैं इनको बनाने में काफी इंटरस्ट इहां पे लिया जिससे कि क्या हो पाए कि भी लोगों को सिचाई के ल और भई आपके जो बाग बगार थे वो भी यहाँ पर लगाए गई आपके गार्डन्स ठीक है तो अब आगे कहता है temples were the hub of cultural activities and the dev dasis temple dancers performed before the deity royalty and masses the many pillars hole in the viru paksha अब यहाँ पर आप सभी को बताता है कि भई जो आपके यहाँ पर ज्यादा तर cultural activity थी वो हमें आपके मंदिर के अंदर यहाँ पर देखने को मिली और जो आपकी देवदासियां होती थी आपके temple के अंदर आपको पता ना लड़किया नासती थी आपके पुराने time के अंदर वो सभी लोग जो होती थी वो भी यहाँ पर अपने dance को perform करती थी और वो भी कल्जर का एक part था अब आपको बताता है कि जो आपके भगवान हो गए रोयल्टी हो गए वो सभी यहीं पर आपके इकठा होते थे और जो आपका pillar hall होता है वहीं पर यह सभी चीज़े हमें देखने को मिलती थी आपको बता रहा है भी यह कुछ चीज़े आपकी कहां पर है आपके विरुपक्षा टेंपल के अंदर हमने देखी जो कि आपको अभी करेंटली बता रहा है और विरुपक्षा टेंपल आपका किसका मंदिर था आपके शीवा भगवान का मंदिर था अब आपको कहते है the Mahanami festival known today as the Navratri in the south was one of the most important festival celebrated at the Hampi अब आपको यहाँ पर कहते है कि भाई जो आपका यहाँ पर Mahanami festival था जिसको आज हम Navratri के नाम से जानते हैं वह यहाँ पर सबसे अच्छे तरीके से I mean सबसे इसको बड़ा festival माना जाता था आपके South India के अंदर और काफिस को हर्स और उलास से मनाय जाता था आपकी हांपी के अंदर तो अब कहते हैं आर्केलोजिस्ट है फाउंड दी महानवमी प्लैटफॉर्म वर दी किंग रिसेवड गैस्ट और असेप्ट ट्रिब्यूट फॉर्म दी सब ओर्डिनेट चीफ अब यहाँ पर कहते है कि महानॉमी के दिन जो आपका राजा था वो क्या करता था यहाँ पर आज सपास के राजों के और राजाउं को बुलाता था और उन से यहाँपेघिस्ट आपनेमल अपके किफ्ट लेता था और सात में बहीं जो अपर दर्बार के जो नीचे लोग थी वो भी उसको यहाँ पर gift वगारा देते थे From here he also watched the dance and music performs as well as the wrestling bouts अब यहाँ पर कहते है कि उस दिन वो लोग क्या थे dance भी देखते थे, music भी सुनते थे और साथ में जो आपकी wrestling होती है बाद में उसको भी देखते थे अब आपको यहाँ पर आपकी figure number seven के अंदर stone chariot विताला temple हमपी जो आपका विताला temple है हमपी के अंदर उसके उपर आपका यह stone का रत बना रख है उसको आप यहाँ पर देख सकती है तो अब आपको कहते है हमपी fell into ruin following the defeat of the Vijaynagra in the 1565 by the deacon sultans, the ruler of the goal kanda, vijayapur, एहमद नगर, बिरार्स and the बिदार, अब कहते है कि जो आपका हमपी था भी वो आपका टूट फूट गया अब हमारे पास प्लेकुल कम ही यहाँ पर देखनी को मिलता है वो क्यों मिलते है क्योंकि जो आपके विजय नगर था, वो लोग हार गए थे, जो हार गए थे, किस से हार गए थे, वो हार गए थे ट्रेट डूरिंग दी मुगल पिरिएट अलोंग विद दी कैम भी प्रेजन डे कमबाट एंड समवट लेटर एहमदाबाद सूरत वोज दी गेटवे फोर ट्रेट विद दी वेस्ट एशिया विया दी गल्फ ओफ दी और मोल सूरत वोज हैस अलसो बीन कोल्ड अगेट तो मे प्रेज्ट यहां पर आते थे उनके लिए अप्का सूरत था सबसे बड़ा पोर्ट आपका यहां पर था इमीन बंदर गाथा जहां पर आते थे अपने जाजों पर और काफी वयपार यहां से आपका होता था और कहता है उसको आपका गेट ओफ मिक्का भी बोला जाता है क् तो आपका यहां पर आगे चल के जो एहमदाबाद था, उसकी इंप्रोडेंस में यहां पर बढ़ती चली गई, और आपको कहते हैं कि भही यहां पर जो भी आपका गल्फ से ट्रेड होता था, जो आपके आपका यहां पर सूरत के आसपास से ही, मतलब कि सूरत से जो ट्रेड चला, वो आपका यहां से गुजरता था और वहां से ट्रेड आता था, बाकी चले और फटाफट से अब आगे स्टेडिक, तो अब कहते हैं, अब यहां पर आप सभी को बताता है कि हर एक कास्ट के, हर एक धरम के लोग यहां पर आपकी सूरत के अंदर हमें देखने को मिले उस टाइम पिरिड के अंदर और सभी यहां पर रहने की कोशिश करते हैं, रहते थी, और कहता है कि आपकी जो 17th century आगे चलके आई, तो वहां पर जो आपके पूर्टगीज के ट्रेवलर थे, आपके डच लोग थे, आपके जो इंगलिस लोग थे, उन्होंने अपने फेक् अब कहता है कि जो आपका इंगलिस का क्रोनिकल था, उसने एक अकाउंट लिखा यहां पर इस पूर्ट के बारे में आपके 1689 के अंदर ओ कहता है, अब यहार आपको मतलब बताता है गाईज, यहां पर आपके इंपोरियम का, इसका मतलब होता है, आप प्लेस वेर दी गू प्रोडक्शन सेंटर आरब आउट एंड सोल, कि आपकी जहां पर बहुत बड़ी मातरा में चीजे बनती हैं, वहां से उचीज़ों को लाना और यहां पर आके बेच देना, तो इसको हम कहते हैं, इम्पोरियम, तो अब आपको आगे कहते है, तेर वर अल्सो सेवरल रिटे और इसि pace of Surat were famous for their the gold laces border, jari and had a market in the West Asia, Africa and Europe. अब यहां पर कहते हैं कि भई जो लोग यहां पे आते थे तो यहां पे हमने काफी ज़यदा शोप देखनी को मिली हमें आपके कपड़ों से रिलेटेटिट्ड जो के आपके यहां पे cotton textile होती थी हूँ इसको यहां पे बेचती थी अब कहता है the state built numerous rest houses to take care of the needs of the people from all over the world who came to the city अब यहाँ पर बहुत जदा आपके rest house भी city के दर बनवा रखे थे वहाँ के राजा ने किसलिए बनवाए थे जिससे क्या हो कि भई जो अलग-अलग सहर से यहाँ पर लोग आ रहे हैं उनके पास रहने की यहाँ पर कमी ना हो अब कहता है there were magnificent building and innumerable pleasure parks अब यहाँ पर बहुत सारी आपकी बड़ी-बड़ी buildings और भई बहुत अच्छे आपर parks भी हमें देखने को मिले अब कहता है the Cartia Ward state or the Mahajans जो आपके Cartia Ward के state थे और Mahajans थे अब had huge banking houses at the Surat उनके बहुत बड़े-बड़े आपके banking house है I mean वो यहाँ पर bank की तरह आपे काम करने की कोशिश करते थे अब कहता है it is not worthy that the Surat hoodies were honed in the far off market अब यहाँ आप इस बात को भी देखो कि भई जो आप सूरत से चीज़े बनती थी वहाँ पर जो आपकी दूर-दूर की market थी वहाँ पर भी भो ज़ादा परसी दुहाँ पर थी जिसे कि आपकी कारियों हो गई Egypt के अंदर, बासरा हो गई Iraq के अंदर और आपका यहाँ पर antwerp हो गया Belgium के अंदर आपको बता रहे कि दूर-दूर की market के अंदर आपकी सूरत की चीज़े यहाँ पर मसूर थी अब आगे कहता है however, सूरत began to decline toward the end of the 17th century अब यहाँ पर कहता है कि भई जो आपकी यहाँ पर सूरत थी, वो city की यहाँ पर importance आपकी down चली गई आपकी 17th century के अंदर और यह किसी एक कारण से नहीं गई, इसके कारण आपके बहुत जादा यहाँ पर रही अब वो क्या रही तो लोग परुम को भी यहाँ पर जान लेती हैं, तो कहता है जो आपका मुगल इंपायर था उसका पतन हो गया, उसके वज़य से यहाँ की जो market थी, productivity थी उसके भी यहाँ पर पतन हो गया अब कहता है control of the sea roots by the Portuguese and the competitor from the Bombay अब कहता है कि जो आपके समुंदरी के यहाँ पर जितने रास्ते था हुए पुर्तगीज लोगों ने और जो भाई यहाँ पर जो competitor थे वो Bombay से यहाँ पर आना start हो गए और जिसको हम आगे टाइम पर Bombay कहती है और कहता है where the English East India Company shifted its headquarter in the 1668 और जो East India Company थी उसने भी यहाँ से अपने headquarter को shift कर लिया था अपने 1668 के अंदर अब कहता है today सूरत is bustling commercial center और आज भी आपका जो सूरत है वो एक बहुत बड़ा आपका commercial center हमें देखने को यहाँ पर मिलता है बागी चलो यार अब हम बात करते हैं fishing in trouble waters मसूली पतनम की भी बहुत कठिन आपके महुत मनलब की बहुत लहरीदार पानी में या फिर समूंदर के पानी में fishing कैसे करते थे आपके मसूली पतनम के अंदर और क्या कुछ वहाँ का सीन आपका यहाँ पर हमें देखने को मिलता है और क्या बात यहाँ पर हमें समझ में आती है कहता है the town of मसूली पतनम और the मैचीली पतनम literally fish port town lay on the delta of the Krishna river अब यहाँ पर कहता है कि भई जो आपका यह fishing port town था यह आपका Krishna river का जो delta है वहाँ पर हमें देखने को मिलता है कहता है in the 17th century it was a center of intense activity और आपकी 17th century के अंदर यह क्या बन गया सबसे ज्यादा activity का आपका यहाँ पर हमें देखने को मिले का या नहीं कि आपका बन चुका था यह अब कहता है अब poor fisher town आपका जो गरीब fisher town था यहाँ पर क्या कुछ scene होता चलो एक बार उसके बारे में भी यहाँ पर जान लेते हैं तो कहता है this is a description of masoli patnam by a william meth hold a factor of the english east india company in 1620 अब यह जो आपका description हमें देखने को मिलेगा यह किस ने लिखा है आपकी william meth hold ने जो कि आपक एक factor थे आपके English East India Company के 1620 के अंदर तो कहता है वो कहते थे this is a cheap port of Golganda where the right worshipful East India Company have their agents अब यहाँ पर कहता है कि भई यह जो आपका port था ना Golganda का यहाँ पर आपके जो East India Company थे उसके कुछ agents यहाँ पर रहते थे It is a small town but populous turned world ill-built and the world situated हम यहाँ पर कहते है कि भई यह जो आपका सहर था वैसे तो काफी कम यहाँ पर छोटा सा सहर था ज्यादा बड़ा सहर आपका नहीं था यहाँ पर आपकी जो population थी वो भी थोड़ी कम थी और यहाँ पर कोई आपकी जो दिवार वगारा थी वो भी नही बनाई गए थी और आपका यह थोड़ा मलब की गलत तरीके सही बना रखताए में कोई प्लानिंग वाली सीटी आपकी यह नहीं थी और कहते है जो यहाँ पर situated मलब की जो कुछ भी यहाँ पर दिवारे वगारा बनाए गए थी वो सभी भी यहाँ पर ऐसे मलब की कुछ प्लेस वेर दिशीप सकें एंचर ओर जहां पर आपके समदरी जाज आके रुकते थे मेड इट एर रेजिदेंस फोर मर्चेंट्स एंड सो कॉंटिनू सिंस अवर एंड दिडच नेशन फ्रिक्वेंट इस कोष्ट अभी यहाँ पर बताता है कि भाई फिर क्या हुआ आपक जो दोनों लोग थे आपके इंगलिस और डच इन दोनों ने क्यों सोचा कि हम यहाँ पर अपनी सेटलमेंट्स को बनाना स्टार्ट करते हैं आपके इस टाउन के आसपास क्यों ने सोचा कि भाई इसको अपने अकोर्डिंग ली प्लान कर सकती हैं और यहां से में फिश भी इसका मतलब होता है ओफिश इंचार्ज ओफ ट्रेडिंग एक्टिविटी ओफ दी यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनी की भाई आपका एक ओफिश इंचार्ज होना ट्रेडिंग एक्टिविटीज को लिगी ठीक है तो अब कहता है अब जो यहां पर आपका कुतुब साही आपका जो राजा था गोलकांडा का उसने क्या किया आपकी बहुत सारी यहां पर मोनोपली मतलब की लगा दिया आपकी मतलब की काफी जदा कपड़ों के ओपर स्पाइसिस के ओपर और बहुत सारी चीज़ों के ओपर जिसे क्या हो पाई कि जो पावर है वह completely यहां पर इस्ट इंडिया कंपनी है फिर बाकी कंपनी के हाथ में ना जा पाई इन सभी को लेन भई उसकी वज़े से क्या हुआ कि जितने भी आपकी लोग थे जो कि आपके गोलकंडा के नोबल लोग हो गए पर्शियन मर्चेंट हो गए तेलगू हो गए आपके जो चेती लोग थे वो भी हो गई इन सभी के बीच में क्या होया पॉम्पिटेशन हो गया कि भई यहां हम मसाले खरीदेंगे हम मसाले खरीदेंगे काफी ज़दा दाम थे वो भी अपने बढ़ाते चले के उस वज़े से क्या हुआ यह जो आपका सहर था धिरी धिरी बहुत बढ़ा होता चिला गया और यहां पर काफी ज़दा आपकी प्रोस्पेरिटी आ गई As the Mughals begins to extend their power to the Golkanda, their representative, the governor Mir Jumla, who was also a merchant, began to play off the Dutch and the English against each other, अब यहाँ पर कहते है कि भई, जब Mughals ने सोचा कि हम Golkanda को अपने अंडर में ले ले लेते हैं, तो जो उनका यहाँ पर representative था Mughal का, जिसका नाम क्या था, Mir Jumla था, वो खुद भी एक वैपारी था, तो उसने यहाँ पर क्या किया, एक गेम खेल दिया, Dutch और जो आपकी English East India Company थी इन दोनों के बीच में, और जिससे क्या हो, इन दोनों के बीच में काफी competition यहाँ पर स्टार्ट हो गया, इन 1686-1687, Mughal Emperor ओरंग जेब एनेक्स गोलकंडा, अब कहते है कि जो आपका 1686 और 1887 था उसके बीच में, जो आपके ओरंग जेब था, नो ने क्या किया, यहाँ आपके गोलकंडा को जीत लिया, ठीक है, बागिया चलो, फटरफट से आगे स्टेडी करें, तो कहता है, इस वज़े से जो बागी कंपनी थी और बाकी कंपनी थी, वो मजबूर हो गई, इस जंगे से कोई दूसरा अपना अल्टरनेटीव देखनी के लिए, और वो इस बा हुआ कि उनकी जो आपर नई पोलिसी आगे चल के आई, तो उस पोलिसी में भी इस बात को मद्धे निजर रखा गया ठीक है, अब कहते है, तो नई सेंटर आपकी यहां पर कंपनी की आई, वहां पर पूलिटिकल, इदिस्टिटिव और कोमर्शिल रोल्स, इन सभी को भी ने ध्यान में रखा आप कहता है अब यहां पे आप सभी को बताते हैं कि भी जितने आपके वैपारी लोग ते कुछ कोलकता में चले गई आपके कुछ यहां पे बॉमबाई में चले गई तो उस वज़े से जो आपका मसोली पतनम यहां पे प्रोस्पैरस हो गया था अब वो क्या होआ धीरी धीरे आपका यहां पे डिकलाइन होना स्टार्ट हो गया जो उसकी प्रोस्पैरिटी थी वो कम होनी स्टार्ट हो गई ठीक है अब कहता है आपको being today nothing more than a diplated little town और आज की time पे आपका ये छोटे से town से के अलावा I mean कुछ भी नहीं है तो यार बाकी चलो आप आगे study करते हैं हमारे नए towns को लेके और जो हमारे वैपारी लोग थे उनके बारे में तो कहता है in the 16th and the 17th century European countries were searching for spices and textile कि जो आपकी 16th और 17th century थी उस time पे जो आपकी European company थी बहुत सारे यहाँ पे ऐसी जंगे के खोल सकतर है जहाँ पे उनको मसाले भी मिल जाए और कपड़े भी काफी कमाल मिली which head became the popular both in the Europe and the West Asia क्योंकिन दोनों की काफी demand थी आपकी Europe और West Asia के अंदर the English, Dutch and the French formed the East India companies in order to expand their commercial activity in the East अब यहाँ पे कहता है कि जो आपकी English लोग थे, Dutch लोग थे, French लोग थे, इन सभी ने आपकी East India companies को बनाया किसलिए बनाया कि जो हमारा वैपार है हम उसको यहाँ पे East की साइड में क्या करेंगे बढ़ाएंगे अब यहाँ पे कहता है कि भी स्टार्टिंग में क्या हुआ जो हमारे इंडिया के बड़े बड़े वैपार ही लोग थे, जैसे कि आपका मुल्ला, अब्दुल, गाफूर हो गया, विजरी वोरा हो गया, इन सभी इनके साथ में काफी बड़े बड़े समुदरी जहाज थे और काफी ज्यादा जहाज थे, अब यहाँ पे क्या किया, जो हमारी successful commercial and a political power in this subcontinent और हम अंत में यही बात कह सकते हैं कि जो आपकी English लोग थे यानि कि आपकी जो English East Company थी उसने क्या हुआ वह यहाँ पर powerful रह गई है आपकी हमारे political पमलब की powers को gain करने में हमारी subcontinent के अंदर अब चलो है और फटा फट से एक बार आके जान लेते हैं क्या बात कहना अब कहता है this part in demand for goods like the textile lead to a great expansion of the craft of the spinning, weaving, bleaching, dyeing, etc. अब यहाँ पर कहता है कि अगर आपके textile की यहाँ पर demand बड़ेगी तो जह आपके craft थे आपके spinning को लेके, weaving को लेके, bleaching को लेके, dyeing को लेके, यह सभी भी आपके बढ़ते चली कि इन सभी की demand यह design थे, उनमें भी काफी improvement हमें यहाँ पर दीखने को मिली, however, this period also saw the decline of the independence of the craft person, और यहाँ पर क्या हुआ जो आपके craft person पहले independently काम करते थे, उनकी यह चीज़ भी यहाँ पर decline होना start होगी, लेकि यहाँ पर क्या होड़ा था, फाइदा तो बिल्कुल हो ही रहा था, they now begin to work on a system of advance, which meant that they had to weave clothes, which was already promised to the European agents, अब यहाँ पर क्या हुआ कि भई, उन लोगों ने advance के ओपर अपना काम करना start कर दिया, और पहले contract उनका हो जो था, बही किसी company साथ में कि भई, आप पहले हमें तना पैसा दो, तो हम आपको यह चीज़ नहीं आपर बना के दे देंगे, weavers no longer had the liberty of selling their oven clothes, or weaving their oven patterns, और आगे चलके क्या हो गया, कि भई, जैसा company कहते थी, वो वैसा ही कपड़ा वहाँ पर बना के दे ले ले लगे, यूँकि भई, वहाँ पर उनके पास अब अपनी खुद की freedom नहीं रेगी, भई, वो कैसा भी कपड़ा यहाँ पर बना सकती है, अब जैसा company को design चीए, वो वैसा ही वहाँ पर बना के देंगे, they had to reproduce the design supply to them by the company agent, और उसके बाद क्या हुआ, आगे चलके company के agent को देते थे, और जो agent था वो उसको आगे बहुंचाता था, अब कहते है, the 18th century, so the rise of Bombay, Kolkatta and Madras, which were Nodal Cities today, अब यहाँ पर क्या हुआ, जो आपकी 18th century आई, वह major changes as merchants and artisans were moved into a black town established by the European companies within these new cities, अब यहाँ पर कहते है कि भई, अब क्या हुआ धिरे धिरे जो आपके वेपारी लोग थी, जो आपके artists लोग थी, artisans लोग थी, इन सभी ने क्या किया कि भई, यहाँ पर आपकी company ने अपने सहर बनाये थे, टाउन बनाये थे, वहाँ पर जा अब यहाँ पर आपको market की image अगें से दिखा रखी है, और यह आपकी Bombay की कुछ गलियां दिखा रखी है, आपको 19th century के अंदर ठीक है, तो चलो अब एक fact को भी यहाँ पर जान लेते हैं, जो कि आपका fact relate करता है, आपके Vasco di Gama, जो कि आपके एक Christopher Columbus थे, इन दोनों के बीच में क्या कुछ बात यहाँ पर बताना जाता है, चलो एक बात को यहाँ पर जान लेते हैं, तो कहता है, in 15th century European sailors undertook unprecedented explorations of sea routes, अब कहता है कि 15th century के अंदर क्या हुआ, जो आपकी European जो भी समंदुर जादे को यातरा पर जाते थे, उन दोनों के यहाँ पर mind में आया कि हम जादा से जादा world को explore करने के यहाँ पर कोशिश करते हैं, ठीक है, तो क्या हुआ, they were driven by the desire to find way of reaching the Indian subcontinent and obtaining spices, और उनके मन में यह desire था कि हम क्या कर आप पूर्तगीज सेलर, आपके क्या थे एक पूर्तगीज सेलर थे, sailed down to Africa coast, went round cap of the good hope and crossed over to the Indian Ocean, अब यहाँ पर कहते हैं, वो हमारी Africa के East में पहले पहुँच गए, और फिर बाद में हमारे Indian Ocean को cross करके, he first journey took more than a year, और जो इनकी पहली जरनी यहाँ पर रही, उसमें इनको एक the Calcut in the 1498, और कहां पर पहुँचे, यह हमारी Calicut में हाँ पहुच गए, 1498 के अंदर, and returned to the Lisbon, the capital of the Portugal, the following year, he lost two of his four ships, and of the 170 men's at the start of the journey, अब यहाँ पर कहते है कि इस जरनी के दुरान, इन्होंने अपने दो समंदर जाजों को भी गवा दिया, लेकिन finally इनने हमारे इंडिया को और आपको यह बात भी बताता है कि जो 170 इसके आदमी थे, वो भी यहाँ पर मारे जा चुगे थे, only 54 सर्वाइव और सिरफ 54 लोग ही यहाँ पर सर्वाइव कर पाये थे, in spite of the obvious hazard, the route that were opened up proved to be extremely profitable, and he was followed by the English, Dutch and the French sailor, और उसके बाद इनके बाद ही यहाँ पर जो आपके English, Dutch औ माने डूंडा था, ठीके, बाकी यहाँ पर आपको सो कर रखे, आपके पिक्चर जो के आपके वासकोडी गामा थे, वो कुछ इस टाइप के यहाँ पर आपके दिखाए दे दे थे, ठीके तो अब कहते है, the search for sea routes to India had another unexpected fallout on the auspations that the early was route करिस्टोग्राफर Columbus and Italian decide to sail westward across the Atlantic Ocean to find a route to the India, अब जो आपके Columbus थे, उन्हों ने ठाना कि भाई जो Atlantic आपका समुंदर है, मैं उससे होते हुए, यहाँ पर जाने की कोश्च करूँगा, इंडिया के अंदर और वहाँ से कोई रास्ता यहाँ पर ढूंड़ूगा, He landed in the West Indies, which got their name because of his confusion, और यह कहाँ पर पहुँच गए, फिर आपके West Indies के पास पहुँच गए, और जो हमारी West Indies आपको यह नेम पता है क्यों मिल है, क्योंकि वो जो हमारे Columbus थे, वो निकले तो हमारे इंडिया की कोश में थे, लेकिन कहाँ पर पहुँच जाते हैं, आपकी West Indies के अंदर पहुच जाते हैं, 1492 के अंदर, और कहते है, He was followed sailors and conquerors from Spain and the Portugal, who occupied large part of the Central and the South America, often destroying the earlier settlements in the area, अब यहाँ पर कहते है, इसके बाद इसका जो रासो था भी, बहुत सर राजाओं ने भी आके जलके फोलो किया, और वो भी West Indies बाद में गए, ठीक है, तो यहार दोस्तो अगर आपको यह वीडियो अच्छे लिए, तो उसको लाइक करना है, पुल भी मत भोलना, और अपने फ्रेंड्स के आप में शेयर पक्का कर दें, अगर वो भी घर बैठे बैठे स्टेडी कर पाएं, तो आपसे मिलते हैं, अगली वीडियो में बहुत जोली, तब तक यह ब्गी दोस्तों, भाइ बाई, झाव भाई